हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल cooking with Urmi में आप सबका स्वागत है और आज मैं फिर से लेके आई हूँ एक नई रेसिपी, वो है cold coffee banane ki recipe. तो घर पर बनाएँगे और बिल्कुल कैफे स्टाइल बनाकर तैयार करेंगे, बिल्कुल झाग वाली cold coffee बनाएँगे, क्योंकि गर्मियों का मौसम हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी भी हो रहा है, तो क्यों ना फटाफट से हम cold coffee बनाएँ और अपने पेट को ठंडक दें। तो cold coffee बनाने के लिए हम सबसे पहले दो चम्मच हम लेंगे coffee पाउडर और इसी चम्मच से हम चार चम्मच चीनी लेंगे, इसका यानी डबल लेना है। दो चम्मच coffee पाउडर तो चार चम्मच चीनी और साथ में हम चार चम्मच पानी डालेंगे और इस तरीके से सही माप के साथ हम नाप के डाल लेंगे। और चार चम्मच पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से चम्मच से चलाते हुए थोड़ी मिक्स कर लेते हैं ताकि हल्का सा चीनी मेल्ट हो जाए। आप चाहे तो इसी तरीके से चलाते हुए इसका झाग तैयार कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी टाइम लगेगा, पंद्रह से बीस मिनट भी लग सकती है। तो मेरे पास ये है झाग बनाने वाली मशीन, तो इसी तरीके से हम झाग बना लेंगे। इससे बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही स्मूथ झाग बनकर तैयार होती है, बिल्कुल क्रीमी और फ्लफी बनती है। बस ऐसे ही आपको चलाते हुए कुछ मिनट चलाना है और देख सकते हैं बिल्कुल कलर चेंज हो जाता है। और ये देखिए बिल्कुल क्रीमी सा फ्लफी सा ये हमारा झाग वाली coffee बनकर तैयार है। कुछ ही मिनटों में ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैं चम्मच से आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए कितनी प्यारी सी झाग बनकर तैयार हुई है। तो बस हमें ऐसे ही चाहिए coffee की कंसिस्टेंसी। तो आप ऐसे ही यानी कुछ मिनट तक चलाते हुए इस तरीके से आप झाग बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप चाहे तो इसे एयर टाइट कंटेनर में कुछ दिन के लिए रख सकते हैं, इसे बंद कर कर। तो आपका फिर जब मन करे दो चम्मच निकाल कर आप बना सकते हैं cold coffee. तो मैं भी ये इसे ढक कर रख दूँगी कुछ दिन के लिए, ज़्यादा दिन तो नहीं, चार पाँच दिन तो चल ही जाता है अगर फ्रीजर में रखेंगे तो। तो इस तरीके से एयर टाइट कंटेनर में आप बंद कर कर रख सकते हैं ताकि आपको बार बार बनाना भी नहीं पड़ेगा, बना हुआ रहेगा तो फटाफट से आप cold coffee बना सकते हैं। तो मैंने दो गिलास ले ली है और इसमें डालेंगे चार छोटे छोटे आइस क्यूब बर्फ़ के टुकड़े और साथ में हम डालेंगे इसमें जो हमने cold coffee का झाग बना कर रखा था, यानी coffee का झाग, वो एक एक चम्मच भरकर डाल लेंगे। तो एक एक चम्मच डालने के बाद फिर हम इसमें दूध डालेंगे दे और देख सकते हैं अभी भी झाग बिल्कुल परफेक्ट है, स्मूथली है, कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं इसका। तो अब हम इसमें डालेंगे chocolate syrup, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा है। आपके पास अवेलेबल है तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो ना भी डालें और है तो ज़रूर डालें, क्योंकि इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, चॉकलेटी फ्लेवर सा। तो बस चारों साइड इसी तरीके से थोड़ी थोड़ी हम chocolate syrup ग्लास के ऊपर लगा लेंगे और फिर हम डालेंगे इसमें दूध और दूध डाल के हम ग्लास को भर लेंगे, यानी थोड़ा सा खाली रखना है, पूरा फुल नहीं भरना है, क्योंकि हम इसमें icecream भी डालने वाले हैं। तो बस इस तरीके से हम डाल लेंगे और फिर हम इसे चलाकर मिक्स कर लेंगे ताकि कॉफ़ी और दूध अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और इससे क्या होता है, इसका थिकनेस भी बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल पतली भी नहीं रहती है झाग वाला कॉफ़ी डालने से। और फिर हम इसमें डालेंगे, आपके पास icecream है तो आप icecream डाल लें। तो ये देखिए, तो मैं इसमें बटर स्कॉच वाली icecream डाल रही हूँ। दो दो चम्मच भरकर डाल लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा cold coffee में टेस्ट आता है और icecream खाने से, और इसमें जो icecream मिक्स होती है ना, टेस्ट icecream और भी बढ़ा देता है cold coffee को। तो आपके पास नहीं भी है तो आप ऐसे भी बनाकर पी सकते हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा है लगता है। अगर आपके पास icecream है तो आप ज़रूर डालें। और छोटे-छोटे हम चॉकलेट के टुकड़े डाल लेंगे। ये dairy milk का मैंने चॉकलेट ली है ताकि देखने में भी और अच्छा लगे। और ऊपर से फिर से हम थोड़ा सा chocolate syrup डाल लेंगे। और देख सकते हैं कितना प्यारा बनकर तैयार हुआ है और देखने से ही मुंह में पानी आ रहा है। तो इसी तरीके से आप फटाफट से जल्दी से cold coffee घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं, झाग वाली और कैफे स्टाइल। तो मेरी ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी, इसी तरह मेरे वीडियो पर बने रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।